आज हम देखेंगे घूर्णन सममिति से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक एक वृत्त यानी सर्कल में घूर्णन का क्रम यानी ऑर्डर ऑफ़ रोटेशन क्या होता है? कुछ बच्चे यह सोचते हैं कि वृत्त यानी सर्कल के केंद्र यानी सेंटर के चारों ओर प्रत्येक एक डिग्री के कोण पर घुमाते हुए पहली स्थिति के जैसी स्थिति प्राप्त होगी। वे सोचते हैं कि एक डिग्री में एक बार, ऐसे 360 डिग्री में 360 बार प्राप्त होगा। इसलिए वे सोचते हैं कि वृत्त में क्रम 360 की घूर्णन सममिति है। इस गलत समझ के कारण ऑप्शन एक यह गलत जवाब दिया जाता है। सही समझ यह है कि वृत्त को एक डिग्री के कोण से कम कोण पर घुमाने पर भी हमें पहली स्थिति के जैसी स्थिति प्राप्त होती है। चूँकि शून्य और एक के बीच में अपरिमित रूप से अनेक परिमेय संख्याएँ होती हैं, इसलिए ऐसे अनंत कोण हो सकते हैं जब हमें पहली स्थिति के समान स्थिति प्राप्त होगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि वृत्त में घूर्णन का क्रम अनंत होता है, इसलिए ऑप्शन दो सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, नीचे दर्शाए गए समचतुर्भुज यानी रोम्बस में घूर्णन का क्रम पहचानिए। यहाँ दर्शाए समचतुर्भुज की चार भुजाएँ समान हैं। चार समान भुजाओं के आधार पर बच्चे सोचते हैं कि इस आकृति में क्रम चार की घूर्णन सममिति है। भुजाओं या कोणों के मापों के आधार पर किसी आकृति में घूर्णन सममिति का क्रम क्या है, यह पता करना गलत है, इसलिए ऑप्शन एक गलत जवाब है। सही समझ यह है कि अगर हम इस आकृति के किसी एक स्थान पर बिंदु यानी पॉइंट लेते हैं और इसे आकृति के केंद्र के चारों ओर घुमाते हैं तो हम देखते हैं कि सिर्फ़ 180 डिग्री घूर्णन पर और 360 डिग्री के घूर्णन पर हमें पहले स्थिति के जैसी स्थिति प्राप्त होती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि दी आकृति में क्रम दो की घूर्णन सममिति है, इसलिए ऑप्शन दो सही जवाब है। आज हमने देखी घूर्णन सममिति से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ।